Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community के इसी लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। हमने कल शुरू किया था नेशनल और इंटरनेशनल current affairs, जिसमें हमने डील कर लिया था क्या, सार्वजनिक परीक्षा या फिर लोक परीक्षा, अनुचित साधनों की रोकथाम अधिनियम 2024, 112वां अंतर्राष्ट्रीय श्रम शिखर सम्मेलन, बिहार आरक्षण मुद्दा, इतना हमने शुरू कर लिया था। आज हम शुरू करने वाले हैं कहां से, <clears throat> minimum support price of kharif, kharif crops, और यहां से हमारा सेशन हम क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि कल का सेशन हमारा बहुत ज्यादा लंबा हो रहा था, इसलिए हमने क्या किया है, उसे वहीं पे स्टॉप कर दिया। और आज हम शुरू करेंगे कहां से, मिनिमम सपोर्ट प्राइस या फिर न्यूनतम समर्थन मूल्य पे। तो आइए समझते हैं क्या है ये। <clears throat> Government has increased the MSP या फिर minimum support price of kharif crops, kharif crops for marketing season 2024-25 to ensure remunerative prices to the growers for their product. The highest absolute increase in the MSP over previous years has been recommended for oil seeds and pulses, यानी कि <clears throat> ठीक है, uh, which are, uh, Niger seed followed by sesame पर क्विंटल, इतना इतना का इनमें इंक्रीज हुआ है। तो ठीक है, ये पूरा जो हमारा है इसमें बोलना ये चाह रहा है कि जो भारतीय सरकार है इसने न्यूनतम समर्थन मूल्य जो खरीफ फसलों के लिए है उसकी घोषणा कर दी है, और लगभग लगभग सभी जितने फसल में न्यूनतम समर्थन मूल्य दिया जाता है सभी में क्या किया गया है, वृद्धि की गई है। जो हमारा न्यूनतम समर्थन मूल्य है उसकी घोषणा कर दी गई है किसके द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा। और सभी में क्या किया गया है, सभी जो खरीफ फसल होती हैं उनमें क्या किया गया है, वृद्धि की गई है उनके न्यूनतम समर्थन मूल्य में। सर्वाधिक जो किया गया है वो नाइजर सीड में किया गया है, पिछले वर्ष के मुकाबले नौ सौ तिरासी रुपए इसमें एक्स्ट्रा दिया जाएगा इस वर्ष। सीसम में दूसरा सबसे ज्यादा वृद्धि देखने हमें मिलता है जो कि है छह सौ बत्तीस रुपए का। उसके बाद में तुअर या फिर अरहर में हमें साढ़े पांच सौ रुपए की वृद्धि देखने मिल रही है, है ना। The increase is in MSP for kharif fasal for marketing season 2024-25 is in line with Union Budget 18-19 uh, announcement of fixing MSP at a level of at least 1.5 times of all India weighted average cost of production. The expected margin to farmers over their cost of production are estimated to be highest in case of bajra, followed by tuar, maize and urad. For rest of the crops, margin to farmers over their cost of production is estimated to be at 50%. मतलब बोलना ये चाह रहा है कि जो वर्तमान में आपके क्या किया गया है, न्यूनतम समर्थन मूल्यों की घोषणा की गई है, उसे अलाइन किया गया है किसके साथ में, सन 2018-19 के बजट में केंद्र सरकार ने ये बोला था कि जो न्यूनतम समर्थन मूल्य होगा वो उसमें जो फार्मर्स का इनपुट लगता है, है ना, जितना भी उन्होंने अपना खर्च करके उगाया होता है फसलों को, उससे 50% अधिक में क्या करना होगा मिनिमम, या फिर ये बोला जाए 1.5 पर टाइम्स ज्यादा होना चाहिए जो आपका न्यूनतम समर्थन मूल्य होगा। तो 1.5 टाइम्स ज्यादा होना चाहिए। ये किसमें बोला गया है? यूनियन बजट 2018-19 में बोला गया है। और उसी को अलाइन करते हुए क्या किया है इस बार का जो आपका खरीफ फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य है उन्हें घोषित किया गया है। जो सर्वाधिक मार्जिन में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, मतलब सर्वाधिक सबसे ज्यादा मार्जिन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और मिनिमम सपोर्ट प्राइस में देखने मिल रहा है, वो आप लोगों को देखने मिल रहा है बाजरा। वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप लोगों के लिए क्या बन सकता है, इन्हें घटते क्रम में या बढ़ते क्रम में जमाने आ सकता है। तो सर्वाधिक जो मार्जिन है आपका इनपुट कॉस्ट और मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बीच में, वो है आपका किसमें, बाजरा। और ये आपका 77% यहाँ पर मार्जिन है। दूसरा आपका है तुअर या फिर अरहर, और इसमें है कितना, 59% मार्जिन आप लोगों को देखने मिलता है। इसके बाद में मेज है, और मेज में आप लोगों को 54% का क्या देखने मिलता है, मार्जिन मिलता है। और फाइनली यहाँ पर उड़द है, उड़द दाल, और इसमें हम लोगों को कितना, 52% का मार्जिन देखने मिलता है। तो वर्तमान में जो एमएसपी घोषित किए गए हैं इनमें दो चीजें आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। एक तो किसका कितना एमएसपी इस साल घोषित किया गया है, दूसरा ये जो मार्जिन है ये सर्वाधिक से कम किसमें होती है, ये क्यों चारों को आप लोग याद कर लेंगे असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में। और तीसरी चीज, ये जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है इसे घोषित करने वाली संस्थान कौन सी है, तो इसे घोषित करने वाली जो संस्थान है उसका नाम है CACP या फिर commission for agricultural cost and price, CACP इसका नाम है। और ये जो CACP है, commission for agricultural price and commission for agricultural cost and price, ये इसे जारी करती है किसके माध्यम से, आपका cabinet committee on economic affairs.
मतलब भारतीय सरकार की जो आपका क्या है, cabinet committee on economic affairs है, है ना, वो क्या करती है, इसमें फाइनल निर्णय लेती है कि कौन से फसल में कितना आप लोगों को देना है न्यूनतम समर्थन मूल्य। लेकिन जो रिकमेंडेशन है वो कौन करता है, सीएसीपी। और सीएसीपी क्या है आपका, commission for agricultural cost and prices, है ना। सीएसीपी क्या करता है देख लेते हैं। The commission for agricultural cost and prices decides the minimum support price and report its recommendation to government in form of price policy report every year. मतलब प्राइस पॉलिसी रिपोर्ट के नाम से सीएसीपी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्या करती है, अपनी सिफारिशें भेजती है कि इस फसल का न्यूनतम समर्थन मूल्य इतना होना चाहिए। जो केंद्र सरकार है उसको ये रिपोर्ट किस रूप में मिलती है, प्राइस पॉलिसी रिपोर्ट के नाम से मिलती है, जो कि पांच अलग अलग ग्रुप्स के लिए क्या है, पांच अलग अलग खाद्यान्नों के लिए ये क्या बनाई जाती है, रिपोर्ट बनाई जाती है। खरीफ के लिए, रबी के लिए, शुगर केन के लिए, रॉ जूट के लिए और कोपरा। इन पांच अलग अलग क्या है आपके जो वस्तुएं हैं, इनके लिए रिपोर्ट तैयार करती है सीएसीपी, भेज देती है किसको, केंद्र सरकार को। केंद्र सरकार क्या करती है, उस रिपोर्ट को सभी राज्यों को, यूनियन टेरिटरीज को भेजती है और साथ में जितने भी मंत्रालय उससे संबंधित होते हैं उन सभी को भेजती है, उन सभी से रिकमेंडेशंस मांगती है, क्या इसमें कोई सुधार करना चाहिए या इसमें सुधार नहीं करना चाहिए। जब वहां से रिकमेंडेशंस आ जाते हैं सरकार के पास में, तो जो फाइनल निर्णय होता है, जो अंतिम निर्णय होता है, वो कौन लेता है, वो लेता है आपका cabinet committee on economic affairs. Cabinet committee on economic affairs मतलब आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति। आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति इसमें फाइनल डिसीजन लेती है और फिर सीएसीपी को बोलती है कि ठीक है, we have decided on your recommendations और अब आप क्या कर दो, इसे घोषित कर दो। तो फाइनली घोषित करने वाली जो संस्थान है वो कौन सी है, सीएसीपी, यानी कि commission for agricultural cost and prices, ये उसे घोषित करेगी। लेकिन एक्चुअल निर्णय लेने का काम कौन करता है, आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी, कैबिनेट समिति, the committee on economic affairs. और ये कैसे करती है, ये सभी राज्यों, सभी यूनियन टेरिटरीज और सभी मंत्रालयों से सिफारिशें आने के बाद में कौन इनके पास में करता है, केंद्र सरकार जब इनको भेज देता है, वहां से सिफारिशें आ जाती हैं, तब फाइनली डिसाइड करता है कौन, cabinet committee on economic affairs, है ना। और फिर फाइनली उसे रिलीज करने वाला कौन है, सीएसीपी। तो ये जो सीएसीपी है इसका हम लोग क्या देख लेते हैं, इतिहास देख लेते हैं। Commission for agricultural cost and prices is an attached office to ministry of agriculture and farmers welfare.
ये एक क्या है, अटैच्ड ऑफिस है। किसमें? जो आपकी कृषि एवं आ, किसान वेलफेयर यानी कि कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय जो है आपका, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, वहां का एक क्या है, अटैच्ड ऑफिस है, जिसकी स्थापना जनवरी 1965 में की गई थी। कब की गई थी? जनवरी 1965 में। और वर्तमान में आयोग में एक अध्यक्ष हैं, सदस्य सचिव होते हैं, एक सदस्य यहाँ पर क्या होते हैं, आधिकारिक रूप से होते हैं, और दो सदस्य क्या होते हैं, गैर आधिकारिक तौर पर होते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर कुल मिलाकर के ये क्या है, पांच सदस्यीय संस्थान है। कौन? सीएसीपी। और इस सीएसीपी का काम क्या है? इस सीएसीपी का काम है भारतीय सरकार को सिफारिशें देना किन फसलों पर कितने न्यूनतम समर्थन मूल्य दिया जा सकता है। साथ ही गैर समर्थन मूल्य सिफारिशें भी कौन देता है? सीएसीपी देता है। ठीक है, तो जनवरी 1965 में इसका क्या किया गया था, इसे अस्तित्व में लाया गया था। वर्तमान में इसमें एक अध्यक्ष होते हैं, एक सदस्य सचिव होते हैं, साथ में एक सदस्य जो होते हैं जो आधिकारिक तौर पर होते हैं, और दो सदस्य होते हैं जो गैर आधिकारिक होते हैं। और जो गैर आधिकारिक सदस्य होते हैं वो कृषक समुदाय के प्रतिनिधि होते हैं। कृषक समुदाय के क्या होते हैं, प्रतिनिधि होते हैं, और आमतौर पर कृषक समुदाय के साथ सक्रिय रूप से जुड़े हुए होते हैं। तो ये है आप लोगों का क्या समर्थन मूल्य का पूरा का पूरा मामला है ना। और आखिरी में हम लोग देख लेते हैं वर्तमान में कौन से फसल को आपको कितना समर्थन मूल्य दिया गया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं अनाजों का, अनाजों में किसे कितना समर्थन मूल्य दिया जा रहा है। तो जो धान है, जिसमें धान सामान्य का इस वर्ष समर्थन मूल्य होगा तेईस सौ रुपए, ग्रेड ए का होगा तेईस सौ बीस रुपए, और उसके बाद में ज्वार भी दो प्रकार की है आपकी, एक हाइब्रिड है और एक मलाईदार है। जो हाइब्रिड है उसका तैंतीस सौ इकहत्तर रुपए है और जो मलाईदार है इसका कितना है, चौंतीस सौ इक्कीस रुपए है। उसी प्रकार जो बाजरा है आपका उसका कितना है, छब्बीस सौ पच्चीस रुपए। रागी का है कितना, बयालीस सौ नब्बे रुपए। मक्के का कितना है, दो हजार दो सौ पच्चीस रुपए समर्थन मूल्य है। और यहां तक के पूरे आपके क्या है, खाद्यान्न है, यानी कि फूड ग्रेन्स हैं ये, फूड ग्रेन्स, खाद्यान्न। इसके बाद में हमारे पास में आ जाती हैं दालें, और दालों में सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी है, तुअर और अरहर। इसका जो समर्थन मूल्य है वो है कितना, सात हजार पांच सौ पचास। मूंग है, इसका समर्थन मूल्य कितना है, आठ हजार छह सौ बयासी।
उसी प्रकार हमारे पास में तीसरा जो हमारा क्या है, दाल है, वो है उड़द दाल, और इसका समर्थन मूल्य हो जाता है आपका चौहत्तर सौ रुपए। फिर यहाँ से हमारे पास में शुरू हो जाते हैं तिलहन, और तिलहनों में हमारे पास मूंगफली का है कितना, 6787। उसके बाद में सूरजमुखी का कितना है, 7280। फिर सोयाबीन का कितना है, सोयाबीन का आपका है अड़तालीस सौ बयानबे रुपए समर्थन मूल्य। फिर हमारे पास में आ जाती है तिलहन में तिल, है ना, और ये तिल कौन कितने की है, बयानबे सौ सड़सठ रुपए इसका क्या है आपका समर्थन मूल्य है। नाइजर सीड जिसमें सर्वाधिक वृद्धि 935 रुपए की वृद्धि की गई है पिछले वर्ष से, माफ कीजिएगा नौ सौ तिरासी रुपए की, 983 रुपीस की क्या किया गया है इसमें वृद्धि किया गया है। और ये है क्या, नाइजर सीड, है ना, और इसका वर्तमान कितना हो गया है, आठ हजार सात सौ सत्रह रुपए इसका समर्थन मूल्य हो गया है। और व्यावसायिक जो हमारे पास में फसल है वो है क्या, कपास। और कपास के भी दो प्रकार हैं, एक मध्यम है स्टेपल और दूसरा है लॉन्ग स्टेपल। तो जो मध्यम है उसका समर्थन मूल्य है सात हजार एक सौ इक्कीस रुपए और जो लॉन्ग स्टेपल है उसका कितना है, सात हजार पांच सौ इक्कीस है। अगर आप लोग रट सकते हैं तो रट लीजिएगा, यू नेवर नो किसी एग्जाम में मैच द फॉलोइंग वाले कॉलम में ये आ जाए। इसके बाद में हमारे पास में है नागास्त्र एक, और नागास्त्र क्या है, नागपुर स्थित सोलर इंडस्ट्रीज ने भारतीय सेना को पहला स्वदेशी रूप से विकसित लॉइटरिंग म्यूनिशन नागास्त्र एक दिया है। मतलब सोलर इंडस्ट्रीज जो कि कहां पर है, नागपुर में स्थित है, इसने भारतीय सेना को इंडिजिनसली बिल्ड मतलब स्वदेशी रूप से विकसित लॉइटरिंग म्यूनिशन मतलब सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग ड्रोन्स हैं ये, सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग, सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग मतलब उसको एक और शब्द क्या यूज किया जा सकता है उसके लिए, लॉइटरिंग म्यूनिशंस। और ये क्या है, ये ड्रोन्स हैं। तो नागास्त्र क्या है, नागास्त्र एक ड्रोन है जिसे विकसित किया गया है किसके द्वारा, सोलर इंडस्ट्रीज जो कहां पर है, नागपुर में है। और ये क्या है, ये सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग ड्रोन्स के रूप में हमें देखने मिलती है। आगे देखते हैं, हमारे पास कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो वर्तमान में हमारे लिए क्या बने रहे हैं, चर्चा का विषय रहे हैं, जिनमें से एक है आपके साइरिल रामाफोसा, और ये हैं आपके साउथ अफ्रीका के पांचवें प्रेसिडेंट। साउथ अफ्रीका की ये क्या है, पांचवें प्रेसिडेंट हैं, और ये सन 2018 से निरंतर क्या बने हुए हैं, प्रेसिडेंट बने हुए हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये दूसरी बार फिर से क्या हो गए हैं, साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट नियुक्त किए जा चुके हैं या फिर चुने जा चुके हैं। दूसरे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है भर्तृहरि या फिर भारतृहरि महताब। भारतृहरि महताब जो हैं उन्हें 18वीं लोकसभा के लिए प्रोटेम स्पीकर के रूप में नियुक्त किया गया है, है ना। इसलिए ये व्यक्ति हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जो भर्तृहरि महताब हैं, it is he is an Indian politician from Orissa, Orissa से हैं ये, एक भारतीय क्या है, राजनेता हैं। और इन्हें क्या किया गया है, as a speaker for, pro tem speaker for eighteenth Lok Sabha क्या किया गया है, चुना गया है। अब ये जो प्रोटेम स्पीकर होता है इसका जो नियुक्ति की जाती है, ये नियुक्ति की जाती है किसके द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद पंचानवे क्लॉज एक के तहत किया जाता है। और ये क्या करते हैं, ये स्पीकर की भूमिका निभाते हैं जब तक एक नए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का क्या नहीं हो जाता, चुनाव नहीं हो जाता, है ना। और जनरली द सीनियर मोस्ट जो मेंबर होते हैं सदन के, है ना, उन्हें क्या बनाया जाता है, स्पीकर प्रोटेम बनाया जाता है। When the new speaker is elected by the house, the office of speaker pro tem ceases to exist. तो ये जो स्पीकर जैसे ही आप क्या कर लेते हैं, चुनाव हो जाता है स्पीकर का सदन में, उसके बाद क्या किया जाता है, ये जो आपका प्रोटेम स्पीकर का अपने आप ही जो ऑफिस होता है वो स्वतः ही क्या हो जाता है, भंग हो जाता है। तो आप लोगों से ये पूछा जा सकता है कि इनमें से ऐसा कौन सा पोस्ट है जो, या ऐसा कौन सा ऑफिस है जो स्वतः ही कुछ समय बाद में भंग हो जाता है या फिर टेम्परेरी होता है। Office of president, office of vice president, office of speaker या फिर office of pro tem speaker. तो आप लोगों को पता होना चाहिए जो टेम्परेरी ऑफिस है वो कौन सा है, प्रो टेम स्पीकर का है। वर्तमान में दो हज़ार अठारह, अ, दो हज़ार चौबीस में 18वीं लोकसभा के लिए किन्हें प्रो टेम स्पीकर के रूप में नियुक्त किया गया है, तो वो है आपके भर्तृहरि महताब, जो कि कहां से हैं, उड़ीसा से संबंधित हैं। तो ये सभी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आगे चलते हैं, duties of pro tem speaker, क्या क्या होती है इनकी ड्यूटी। इनकी होती है to preside over the first sitting of Lok Sabha, administer oath of office to newly elected MPs, to conduct vote of speaker and deputy speaker. मतलब जो पहली बैठक होती है लोकसभा की उसकी अध्यक्षता करेंगे ये। इसके बाद में जितने भी लोकसभा के सदस्य होंगे उनको क्या करेंगे, शपथ दिलाएंगे। और साथ में आपका स्पीकर और डिप्टी स्पीकर, यानी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की क्या करेंगे, ये चुनाव करवाने में भी अध्यक्षता करेंगे। इसके बाद में हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कुछ ऐसे स्थल, चर्चित स्थल जो हमारे लिए current affairs में कंटिन्यूअसली बने हुए हैं, उनको भी देख लेते हैं। सबसे पहला है जम्मू कश्मीर। अब जम्मू कश्मीर इसलिए हमारे लिए current affairs में बना हुआ है क्योंकि यहाँ जो चेनाब रेल ब्रिज है, यहाँ पर वर्तमान में क्या कर लिया गया है, आठ बोगियों वाली एक ट्रेन का सफल परीक्षण कर लिया गया है। इसलिए हमारे लिए ये पूरा का पूरा जम्मू कश्मीर और चेनाब का जो रेल ब्रिज है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चेनाब रेल ब्रिज जो है ये संगलदान जो कि रामबन डिस्ट्रिक्ट में है और कौरी जो कि रियासी डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर में, इन दोनों के बीच में ये क्या बना हुआ है, रेल ब्रिज बना हुआ है। कौन से प्रोजेक्ट के अंदर में बना हुआ है? तो Udhampur Srinagar Baramulla rail link project, ये इसका नाम है। Udhampur Srinagar Baramulla rail link project है, जिस प्रोजेक्ट के तहत ये चेनाब ब्रिज को बनाया गया है। ये जो ब्रिज है ये लगभग आपका तीन सौ उनसठ मीटर यानी कि एक हजार एक सौ अठहत्तर फीट की ऊंचाई पर है। नीचे से चेनाब नदी बह रही है और ऊपर में है क्या, रेल ब्रिज। और ये दुनिया का सबसे ऊंचा रेल ब्रिज है, दुनिया का सबसे ऊंचा रेल ब्रिज होने का इसे गौरव प्राप्त है चेनाब रेल ब्रिज को, है ना। और ये एफिल टावर से भी ऊंचा है, इससे ऊंचा है, ये एफिल टावर से भी ऊंचा है। तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि ये भारतीय रेलवे का एक कितना महत्वपूर्ण और कितना एक गौरवशाली प्रोजेक्ट रहा है Chenab rail bridge. Indian Railways achieved a milestone with successful trial run on newly constructed Chenab Bridge, touted as world's highest railway bridge. ठीक है, आगे चलते हैं। अगला है हमारे पास में राजगीर नालंदा। तो वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नालंदा में एक नए परिसर का उद्घाटन किया जो लगभग 500 एकड़ों में फैला हुआ क्या है, एक पूरा का पूरा शैक्षणिक संस्थान के रूप में देखने मिल रहा है। नालंदा का इतिहास हमारा बहुत पुराना है, जो आज के डेट में इंटरनेशनल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी, उससे भी 600 सालों पुराना हमारा इतिहास है। किसका? नालंदा यूनिवर्सिटी का। कुछ लोगों का मानना है कि वो यूनिवर्सिटी जो है वो स्वतः ही क्या हो गई, प्राकृतिक आपदाओं के कारण ध्वस्त हो गई। कुछ लोगों का मानना है कि बख्तियार खिलजी ने तेरहवीं शताब्दी में उसे क्या कर दिया, नष्ट करवा दिया, आग लगा दिया। बहरहाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि वहां पर फिर से उसे क्या किया गया है, उसका इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस उसे वापस दिया जा रहा है। तो नालंदा परिसर हमारे पास में क्या है, नालंदा जो यूनिवर्सिटी है वो पूरे दुनिया की पहली अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय के रूप से प्रख्यात है। न केवल भारत बल्कि मलेशिया, इंडोनेशिया, चाइना, भूटान, आसपास के जितने भी रशिया, यहाँ से लोग आया करते थे उस समय यहाँ पर पढ़ने के लिए। बहुत बड़े बड़े विद्या विद्वान आर्यभट्ट, नागार्जुन, ये सभी ये नालंदा यूनिवर्सिटी से ही पढ़ के निकले हुए हैं। तो ये हमारे भारत की संस्कृति के लिए बहुत ही गौरवशाली पर्व आपका पर्व त्योहार जैसा एक क्या हो रहा है यहाँ पर हमारे लिए सेलिब्रेट करने वाली बात है, है ना। तो दुनिया का पहला जो अंतरराष्ट्रीय आवासीय विद्यालय था, सबसे ज्यादा क्या है ये इंपॉर्टेंट अंतरराष्ट्रीय आवासीय विश्वविद्यालय है ये, है ना। और नागार्जुन से लेकर के आर्यभट्ट तक के विद्वान भिक्षुकों और भिक्षुओं और शिक्षकों का घर रहा है। पिछले सप्ताह तब सरकार सरकार साकार हुआ जब प्रधानमंत्री मोदी ने बिहार में एक विशेष रूप से डिजाइन किए गए नए परिसर का क्या किया है, उद्घाटन किया है। सबसे खास बात यहाँ की ये है कि 500 एकड़ों में फैला हुआ ये जो आपका यूनिवर्सिटी है, जो नया परिसर बनाया गया है, इसमें से 200 एकड़ जो है वो वाटर बॉडीज हैं, 100 एकड़ जो है वो ग्रीन कवर है, यानी कि आपका जल क्षेत्र है कितना 200 एकड़, और 100 एकड़ है आपका क्या हरियाली, मतलब पेड़ पौधे। और इस पूरे परिसर की खास बात यह है, ये जीरो कार्बन एमिशन वाला आपका क्या है, पूरा का पूरा परिसर है। मतलब यहां से कोई भी कार्बन आपका उत्सर्जन नहीं होगा किसमें, पर्यावरण में। तो ये क्या है आपका कार्बन मुक्त और नेट जीरो कैंपस है। It is called as carbon मुक्त net zero campus, carbon free, carbon free net zero campus है ये, है ना। और यहाँ पर जो जल क्षेत्र है 200 एकड़ में, वहां पर जो जल क्षेत्र है उनका नाम क्या रखा गया है, कमल सागर पॉन्ड्स या फिर कमल सागर झीलें इनका नाम रखा गया है, है ना। थोड़ा सा इसका इतिहास देख लेते हैं। ये जो आपका नालंदा परिसर रहा है, नालंदा विश्वविद्यालय रहा है हमारा, इसका इतिहास जाता है गौतम बुद्ध के समय से, और इस समय इसका नाम हुआ करता था नालंदा महाविहार। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए जो वर्तमान नालंदा है जो कहां पर है बिहार में, तो इसके विश्वविद्यालय का नाम क्या था, तो नालंदा महाविहार इसका नाम हुआ करता था। पांचवी शताब्दी ईस्वी में सम्राट कुमार गुप्त द्वारा इसे क्या किया गया था, स्थापित किया गया था, और 700 वर्षों तक ये बहुत ही जबरदस्त क्या किया है, फला है, फूला है। नागार्जुन, आर्यभट्ट, धर्म कीर्ति जैसे गुरु यहाँ पर शामिल रहे हैं। आवासीय यानी कि रेसिडेंशियल यूनिवर्सिटी रहा है ये इंटरनेशनल, पूरी दुनिया का पहला, है ना। और माना जाता है कि अपने चरम पर यहाँ पर 2000 शिक्षक थे, 2000 टीचर्स वर देयर। जब ये अपने उत्कृष्ट काल पर था तो यहाँ 2000 शिक्षक और 10,000 छात्र यहाँ पर थे। ये इतना हमारे लिए गौरव की बात है, हमारे नालंदा परिसर का हमारा क्या हो रहा है, रिवाइवल हो रहा है।
चाइनीज जो आपका ट्रैवलर था वेन सॉन्ग, उसने अपने यात्रा वृत्तांत में, ट्रैवलॉज में बहुत ही विस्तृत जानकारी दी है किसके बारे में, नालंदा परिसर के बारे में। तो हमारे लिए बहुत ही गौरव की बात है कि इसे फिर से क्या किया जा रहा है, रिवाइव कर लिया गया है। सन 2024 से ही, 14 से ही, माफ कीजिएगा, सन 2014 से ही यहाँ पर फिर से पढ़ाई शुरू कर दी गई है। वर्तमान में यहाँ पर जो पढ़ाए जाने वाले विषय हैं वो है आपके बौद्ध ग्रंथ, महायान और हीनयान दोनों ही विचारधाराओं के जो बौद्ध धर्म ग्रंथ हैं उनके बारे में यहाँ पर शिक्षा दी जाती है। दर्शन शास्त्र के बारे में शिक्षा दी जाती है, धर्म शास्त्र के बारे में शिक्षा दी जाती है। दर्शन शास्त्र, धर्म शास्त्र के बारे में, तत्व मीमांसा के बारे में यहाँ पर क्या दिया जाता है, आपको शिक्षा दी जाती है। तर्क शास्त्र के बारे में दिया जाता है, व्याकरण के बारे में दिया जाता है, खगोल विज्ञान के बारे में दिया जाता है, और साथ साथ आप लोगों को चिकित्सा भी शामिल है इसमें, मतलब मेडिसिन के क्षेत्र में भी यहाँ पर क्या किया जाता है, आप लोगों को आ, शिक्षा दी जाती है। वर्तमान 2014 से ही ये क्या हुआ है, फिर से यहाँ पर पढ़ाई शुरू हुई है। तो ये हमारे लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये देख लीजिए, है ना। तो वर्तमान में यहाँ पर बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स पढ़ाए जा रहे हैं of both Mahayana and Hinayana, philosophy, theology, metaphysics, logical logics, grammar, medicine और लॉजिक, ग्रामर, मेडिसिन, एस्ट्रोलॉजी, कितने विविध यहाँ पर आप लोगों को क्या पढ़ाए जा रहे हैं, सब्जेक्ट्स यहाँ पर पढ़ाए जा रहे हैं। तो ये हमारे लिए कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रही है, किससे संबंधित, नालंदा परिसर के स्थित स्थित है ना। विश्व के विजिटर भारत के, ठीक है, ये हमारे लिए उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है विश्वविद्यालय ने 2014 में स्कूल ऑफ हिस्टोरिकल स्टडीज और school of ecology and environment studies में 15 छात्रों के अपने पहले बैच को प्रवेश कराया था। ये है हमारे लिए बेहद इंपॉर्टेंट, मतलब 2014 में हमारे लिए नालंदा जो परिसर रही है या फिर नालंदा जो विश्वविद्यालय रही है, इसने 15 छात्रों के साथ में फिर से अपना क्या किया था, अस्तित्व में आया था। किस रूप में, school of historical studies and school of ecology and environment, है ना। तो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद से निरंतर यहाँ से बैचेस क्या हो रही हैं, पढ़ करके निकल रही हैं। जो नोबल प्राइज विनिंग अमर्त्य सेन रहे हैं, अमर्त्य सेन जो हैं जिन्हें नोबल प्राइज फॉर इकोनॉमिक्स दिया गया था, वो भी क्या, वो क्या रहे हैं, इसके पहले चांसलर रहे हैं। 2014 में उन्हें क्या बनाया गया था, इनका पहला चांसलर बनाया गया था किसका, नालंदा परिसर का। और पहला विजिटर बनाया गया था किसे, प्रणब मुख्य, प्रणब मुखर्जी को इसका पहला क्या बनाया गया था? विजिटर बनाया गया था। वर्तमान में यहाँ के जो चांसलर हैं उनका नाम है प्रोफेसर अरविंद पनागरिया और जो वाइस चांसलर हैं उनका नाम है अभय कुमार सिंह। ठीक है, और जो विजिटर होते हैं यूनिवर्सिटी के वो होते हैं आपके देश के राष्ट्रपति। तो फिलहाल आपकी द्रौपदी मुर्मू हो जाएंगी यहाँ की क्या विजिटर। लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, पहले जो चांसलर थे वो कौन थे? आपके अमर्त्य सेन थे। और पहले जो विजिटर थे वो कौन थे? प्रणब मुखर्जी, क्योंकि उस समय के प्रेसिडेंट कौन थे? प्रणब मुखर्जी ही थे। ठीक है, अब हमारे पास में कुछ क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स और डेज हैं, उनके बारे में हम देख लेते हैं। पहला है हमारे पास में वर्ल्ड रिफ्यूजी डे। हर साल उन सभी लोगों को जिनको कुछ ना कुछ कारणों से, चाहे वैश्विक युद्ध के कारण हो, चाहे पर्यावरण की आपदाओं के कारण हो, अपने जगह से विस्थापित होना पड़ता है, उन लोगों को अकॉम्प्लिश एक्नॉलेज करने के लिए, उन लोगों को सम्मान देने के लिए हर साल 20 जून को क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया जाता है, विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है। ग्लोबल पीस इंडेक्स है ना, वर्तमान में Institute of Economics and Peace द्वारा क्या किया गया है? वर्ल्ड पीस इंडेक्स घोषित किया गया है। अर्थशास्त्र और शांति की अंतर्राष्ट्रीय संस्थान ने वैश्विक शांति सूचकांक जारी किया गया है, जिसमें भारत को 116वां रैंक मिला है। Very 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 important, 116वां रैंक मिला है। ये जो आपका वर्ल्ड पीस इंडेक्स है या फिर ग्लोबल पीस इंडेक्स है, इसके हर एक बात इंपॉर्टेंट है। इसका जारी करता कौन है? तो अर्थशास्त्र और शांति संस्थान, यानी कि the Institute for Economics and Peace. India का क्या रैंक रहा है? 116वां रैंक रहा है। पिछले साल से 10 रैंक इसने क्या किया है? इंप्रूव किया है। मतलब इसके पिछले साल कितना रहा होगा? 126वां रैंक रहा होगा भारत का। इस साल कितना हो गया है? 116वां रैंक हो गया है। आउट ऑफ कितना? एक कंट्रीज के इस रिपोर्ट में 116वां रैंक है भारत का। कब जारी किया गया है? तो 17 जून 2024 को जारी किया गया है। आगामी एक वर्षों तक आप लोगों के लिए ये सभी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। क्या है ये? It assesses the level of peacefulness in countries world wide. इसके बाद में मतलब ये क्या करता है? दुनिया भर के देशों में शांति के स्तर का आकलन करता है। आइसलैंड जो है आपका सन 2008 से निरंतर इस सूची में क्या कर रहा है? पहले पायदान पर रह रहा है, मतलब वो टॉप कर रहा है इस ग्लोबल पीस इंडेक्स को 2008 से अपनी स्थिति बनाए रखे हुए है, सूची पर शीर्ष पर है। सेकंड नंबर पर है आपका आयरलैंड, तीसरे पर है ऑस्ट्रेलिया, चौथे पर है न्यूजीलैंड और पांचवें पर है सिंगापुर। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, पहला है आइसलैंड।
और दूसरा है आयरलैंड। अगर ये याद नहीं होता है तो ये ध्यान रख लीजिएगा, सी पहले आता है और आर बाद में आता है। यानी कि अगर हम इनिशियल से कंफ्यूज हो जाएं कि आइस में भी आई पहले आता है और आयर में भी आई पहले आता है, तो पहले हम देख लेंगे सी पहले आता है और आर बाद में आता है, इसलिए ये सी वाला क्या है, फर्स्ट रैंक पर है, आर वाला किस रैंक पर है, सेकंड रैंक पर है। ठीक है, हालांकि ये सब जो चीजें हैं ये सब आपको स्वयं से बनानी चाहिए, किसी का बनाया हुआ, किसी और का बनाया हुआ जो एक्रोनिम्स होते हैं वो जल्दी से आपको याद नहीं होते हैं, तो आप लोग स्वयं ही क्या किया कीजिए, शॉर्टकट्स ढूंढा कीजिए। ठीक है, चलिए अगला है international year of quantum science and technology, मतलब क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। संयुक्त राष्ट्र ने 2025 को क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है। वेरी इंपॉर्टेंट, आगामी एक वर्षों के किसी न किसी एग्जाम में आप लोगों को ये टकराएगा ही। अब आप लोगों से ये नहीं पूछेगा वर्ष आ, कौन से वर्ष को क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष पूछा घोषित किया गया है। आप लोगों से पूछेगा वर्ष 2025 को संयुक्त राष्ट्र ने कौन सा वर्ष घोषित किया है, अंतर्राष्ट्रीय पर्या पारिस्थितिकी तंत्र का वर्ष, अंतर्राष्ट्रीय कृत्रिम विज्ञानता का बुद्धिमत्ता का वर्ष यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का वर्ष, या फिर एक्स वाई जेड, ऐसा करके आपसे क्या कर सकता है, क्वेश्चन पूछ सकता है। तो क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष किसे घोषित किया गया है 2025 को, किसने किया है, संयुक्त राष्ट्र की आम सभा ने किया है, यानी कि यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली ने क्या किया है, इसे international year of quantum science and technology घोषित किया गया है। आगे चलते हैं, स्पोर्ट्स में हमारे पास में कोई समसामयिकी है क्या, इन्हें भी देख लेते हैं। तो सबसे पहला है India versus South Africa women's one day international cricket series. Bharat और साउथ अफ्रीका के बीच में तीन दिवसीय या फिर तीन मैचों की सीरीज वन डे इंटरनेशनल के रूप में क्या किया गया है, आयोजित कराया गया है, जो बेंगलुरु भारत में कराया गया है। और इसमें भारत ने तीन शून्य से पूरी तरह से क्लीन स्वीप कर दिया है किसे, साउथ अफ्रीका को। भारतीय महिला टीम ने साउथ अफ्रीका की महिला क्रिकेट टीम को वनडे इंटरनेशनल के तीन मैचेस की सीरीज में थ्री जीरो से परास्त कर दिया है। इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये नहीं है, इंपॉर्टेंट हमारे लिए कुछ यहाँ पर रिकॉर्ड्स बनाए गए हैं वो हैं। आइए देखते हैं क्या रिकॉर्ड्स बने।
Indian vice captain and batter Smriti Mandhana Mandhana made history by becoming the first ever Indian women cricketer to score consecutive centuries in the ODI format. मतलब वन डे इंटरनेशनल के फॉर्मेट में कंटिन्यूअसली एक सीरीज, एक मैच के बाद दूसरे मैच में शतक जड़ने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। और इनका नाम क्या है? ये है भारतीय उप कप्तान, भारतीय क्रिकेट महिला टीम की उप कप्तान, और इनका नाम है स्मृति मंधाना। इन्होंने पहले मैच में और दूसरे मैच में शतक जड़ करके क्या कर दिया, इतिहास रच दिया है। और ये पहली विमेन इंडियन क्रिकेट प्लेयर बन गई है जिन्होंने ऐसा कंसेक्यूटिव दो मैचेस में क्या किया है, आपका शतक जड़ा है। लेकिन कहानी यही नहीं रुकती, इन्होंने और भी रिकॉर्ड्स बनाए हैं इनसे पहले, ठीक है, इन्होंने और दूसरा जो बनाया वो भी हम देख लेते हैं। लेकिन इससे पहले जो भारतीय टीम, भारत में किसी महिला ने दो मैचेस में शतक लगाए थे वो था 1986 में। और 1986 में संध्या अग्रवाल नामक हमारी भारतीय क्रिकेट प्लेयर ने टेस्ट सीरीज जो हो रही थी उस समय इंग्लैंड के खिलाफ दो शतक लगा करके ये हमारी क्या बन गई थी, पहली भारतीय महिला बन गई थी जिन्होंने दो मैचेस में क्या लगाए थे, शतक लगाए थे। लेकिन उन्होंने किसमें लगाया था, टेस्ट सीरीज में लगाया था। स्मृति मंधाना भी पहली भारतीय महिला बन गई है जिन्होंने दो मैचेस में क्या लगाया है, शतक लगाया है। लेकिन वो किसमें लगाया है, वनडे इंटरनेशनल में लगाया है। यहां से कंफ्यूजिंग वाले स्टेटमेंट आपके लिए बनेंगे। आपसे पूछा जाएगा वो पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है जिसने किसी भी दो लगातार मैचेस में क्या बनाया है, शतक बनाया है। जब तक आप लोगों को स्पेसिफाई नहीं करेगा कौन सा मैच है, तब आप लोगों का आंसर यहाँ पे होगा संध्या अग्रवाल। लेकिन अगर आप लोगों से स्पेसिफाई कर देगा कि टेस्ट मैच में किसने बनाया है, तब आप लोगों का आंसर हो जाएगा क्या, संध्या अग्रवाल। और अगर आप लोगों से क्या कर दिया जाएगा, पूछा जाएगा कि वनडे इंटरनेशनल में बनाने वाली पहली महिला कौन है, तो वो हो जाएंगी कौन, स्मृति मंधाना। अब ये जो आपका इन्होंने दो लगातार शतक बनाने का रिकॉर्ड तो बनाया ही है, साथ में ओवरऑल अभी तक जितने भी इन्होंने मैच खेले हैं उसमें इन्होंने जितने शतक लगाए हैं, मेरे ख्याल से कुल मिलाकर के इन्होंने सात या आठ शतक लगाए हैं कुल मिलाकर के। और वो क्या कर देती हैं, जो हमारी पूर्व कप्तान रही हैं मिताली राज, पूर्व महिला क्रिकेटर, क्रिकेट की कप्तान रही हैं मिताली राज, उनका स्कोर क्या कर लिया है, बराबर कर लिया है। मतलब मिताली राज ने 50 ओवर्स के मैचेस में जितने शतक लगाए हैं उतने ही शतक ये लगा चुकी हैं। अब कौन, स्मृति मंधाना, एक शतक और ये लगा देंगी और ये हो जाएंगी क्या, सर्वाधिक शतक लगाने वाली कौन, भारतीय महिला प्लेयर हो जाएंगी। अभी फिलहाल इन्होंने क्या किया है, स्मृति आ, मिताली राज का क्या किया है, स्कोर को इक्वल किया है। इसमें संध्या अग्रवाल के बाद में दूसरी व्यक्ति बन गई है, दूसरी क्रिकेटर बन गई है जिन्होंने दो लगातार टेस्ट, दो लगातार मैचेस में सेंचुरी लगाई है। स्मृति ने लगाया है वनडे इंटरनेशनल में, संध्या अग्रवाल ने लगाया था किसमें, ओडीआई में। लेकिन कहानी अभी भी नहीं रुकेगी, ये और भी क्या बनाएंगी, रिकॉर्ड्स बनाएंगी। और ये आज तक की सबसे ज्यादा तीन मैचेस की सीरीज में सबसे ज्यादा रन्स बनाने वाली दुनिया की पहली क्या बन गई हैं, फीमेल क्रिकेटर बन गई हैं स्मृति मंधाना। और कुल मिलाकर के तीन मैचेस में इन्हें बना दिया, इन्होंने बना दिया है कितना, तीन सौ तिरालीस रन। तो कितने सारे यहां पर क्या हो रहा है आपका, रिकॉर्ड्स तोड़ रही हैं, है ना। इसके बाद में the latest one day international century of Smriti Mandhana is her seventh. तो जो अभी दो इन्होंने क्या किए हैं, सेंचुरीज बनाई हैं, वो इनका छठवां और सातवां सेंचुरी था। और पूरी दुनिया में सर्वाधिक सेंचुरीज बनाने के, सर्वाधिक सेंचुरीज बनाने के रैंक में जो स्मृति मंधाना है वो दसवें रैंक पर पहुंच गई हैं। और इन्होंने किसका इक्वल कर लिया है, मिताली राज और स्मृति मंधाना दोनों ने ही अपने करियर में कितने बना लिए हैं, सात सात बना लिए हैं। लेकिन स्मृति मंधाना का करियर अभी चल ही रहा है और मिताली राज क्या रही हैं, हमारी उप कप्तान रही हैं, ठीक है। इसके बाद में this is the third time Indian women team scored more than their three hundred twenty five runs. 2017 में 348 रन घोषित किए गए, अ, 48 रन इन्होंने क्या किए थे, बनाए थे। फिर 333 रन इन्होंने बनाया था 2022 में इंग्लैंड के अगेंस्ट में। और ये तीसरी बार है जब 300 से ज्यादा रन बनाए गए हैं। और कितने रन बनाए गए हैं, 325 रन बनाए गए हैं। मतलब अभी जो बनाया गया है वो साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में बनाया गया है, 2022 में जो बनाया गया था वो इंग्लैंड के अगेंस्ट में बनाया गया था, और 2017 में जो बनाया गया था वो किसके अगेंस्ट में बनाया गया था, आयरलैंड के अगेंस्ट में इन्होंने 300 से ज्यादा रन इंडियन क्रिकेट प्लेयर्स ने बनाया था। आगे चलते हैं, अगला हमारे पास में है B W F Australian Open 2024। तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन नामक एक स्पर-, स्पर्धा कराई गई थी, जिसे ऑफिशियली किस नाम से जाना जाता है, सेथियो ग्रुप ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 के नाम से जाना जाता है। कहां पर कराया गया, ये कराया गया state sports centre Sydney Australia में कराया गया। कब कराया गया, 1 से 16 जून 2024 के बीच में। ये इसका कौन सा संस्करण था, 33वां संस्करण कराया गया है। मेंस सिंगल का जो खिताब जीता है वो जीता है ली जी जिया, जो कि मलेशिया से हैं। और जो विमेन सिंगल्स का टाइटल है उसको जीतने वाले हैं आया ओहोरी, जो कि कहाँ से हैं, जापान से हैं। हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे राज्य की परीक्षाओं के लिए, ठीक है।
ये तो हम लोग देख चुके हैं। तो यहाँ पर हमारा खत्म होता है राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय वे सभी समसामयिकी जो हमारे जून के तीसरे हफ्ते में हमारे लिए महत्वपूर्ण रही हैं। क्योंकि ये वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाता, इंफॉर्मेशन बहुत सारी थी हमारे पास में, इसलिए हमने क्या किया, इसे दो अलग-अलग भागों में बांट दिया था। कल हम इन दोनों भाग से ही MCQ क्वेश्चंस आप लोगों के सामने लेकर के आएंगे। तब तक आप लोग इन दोनों जो वीडियोस हैं इनको देख लेंगे ताकि आप लोग MCQs के लिए रेडी हो जाएंगे। हमारे चैनल पर बनिए बने रहिए, अपने current affairs की जर्नी को एक्सेल करते रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।